Hello my beautiful YouTube viewers, welcome back to Maria's Zone plus nine one. I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। इसी उम्मीद के साथ आज मैं इजी सी shahipaneer की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसके इंग्रेडिएंट्स हैं ज़ीरा, हरी इलायची, लौंग चाट मसाला, रेड चिली फ्लेक्स, गरम मसाला, कसूरी मेथी। इसके अलावा हमें चाहिए टमाटर, प्याज, लहसुन, काजू, धनिए का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, नमक अपने टेस्ट के according. And of course shahi paneer बना रहे हैं तो पनीर तो चाहिए ही होगा हमें। उसके साथ चाहिए हमें fresh cream, butter, tomato ketchup. चलिए जल्दी जल्दी से हम अपनी इजी सी shahipaneer की रेसिपी स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई या पैन में दो टेबलस्पून बटर ले लेंगे। जैसे ही हमारा बटर हल्का सा गर्म हो जाएगा उसमें हम टमाटर, प्याज, काजू, लहसुन की कलियाँ, धनिए का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, नमक सब डालकर अच्छी तरह से पाँच से सात मिनट तक सॉफ्ट होने तक, जब तक ये सब सॉफ्ट सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे हो जाएं तब तक हम इसको अच्छी तरह से पका लेंगे। सॉफ्ट होने के बाद इसको ठंडा करके मिक्सचर जार में ट्रांसफ़र करेंगे। फिर इसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। फिर अगेन हम कढ़ाई में दो टेबलस्पून हमारा बटर ऐड करेंगे। उसमें ज़ीरा, लौंग, छोटी इलायची ऐड करेंगे, उसका तड़का लगाएंगे। फिर हम अपनी प्यूरी को इसमें स्ट्रेन करके ऐड कर देंगे। अराउंड एक से दो मिनट पकाने के बाद हम इसमें चाट मसाला, गरम मसाला और टमाटो केचप ऐड कर देंगे और इसको अराउंड थर्टी सेकेंड के लिए पका लेंगे। अच्छा, अब यहाँ पे हमें ग्रेवी को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी ये सब हमने पहले ही पका चुके हैं। तो अब इसमें हम ट्रायंगल्स में कटे हुए अपने पनीर के पीसेस को ऐड कर देंगे और अराउंड फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पका लेंगे। फिर देखिए हमारी मज़ेदार सी इजी सी shahipaneer की रेसिपी रेडी हो गई है। अब इसमें हम कसूरी मेथी और फ्रेश क्रीम ऐड कर देंगे। देखिए है ना मज़ेदार और इजी सी रेसिपी हमारी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट कीजिए प्लीज़। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।